हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of emotions and comparison. और देखिए थ्री ऑफ इमोशंस का कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, किसी चीज़ को सेलिब्रेट करने की बात करता है, एक गेट टुगेदर, एक रीयूनियन की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, आप कैसे उनके साथ आपका बॉन्ड और बेटर हो, स्ट्रांग हो, उस पर फोकस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपकी ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपना नेटवर्क और बढ़ाना चाह रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि अगेन अपने कोलीग्स, अपने कोवर्कर्स के साथ आप कोई चीज़ सेलिब्रेट कर रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल पे अगेन बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज़ हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए कंपैरिजन का कार्ड मन ही मन किसी चीज़ को लेकर एक कंपैरिजन रहने की बात करता है। और देखिए Sagittarius, कंपैरिजन हमेशा ही बुरा नहीं होता है। एट टाइम्स ये हमारी ग्रोथ, हमारी प्रोग्रेस में हमें हेल्प करता है और एट टाइम्स हमें डीमोटिवेट करता है। तो इस वीक पॉज करके आपने थोड़ी सी चेकिंग ज़रूर करनी है कि जिस भी चीज़ को लेकर एक कंपैरिजन आपके मन में चल रहा है वो कहीं आपकी ग्रोथ में आपको हेल्प कर रहा है या फिर आपको डीमोटिवेट कर रहा है। और अगर ये डीमोटिवेट कर रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी कंपैरिजन को आप let go करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of wands reverse and the source. तो देखिए दोनों ही वॉन्ड्स के कार्ड्स हैं और वॉन्ड्स के कार्ड्स कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करते हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए टेन ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड बर्डन और स्ट्रेस की बात करता है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो बर्डन और स्ट्रेस के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं।
लेकिन देखिए टेन ऑफ इंस्पिरेशन के नीचे सोर्स का कार्ड है और सोर्स का कार्ड कहीं नई बिगनिंग की बात करता है, नए तरीके से चीज़ों को शुरू करने की बात करता है और इन्हीं चीज़ों को लेकर बहुत ज़बरदस्त एक एक्साइटमेंट, एंथुजियाज़म की बात करता है। तो ज़्यादातर मुझे दिख रहा है Sagittarius कि इसी नई बिगनिंग को लेकर एक प्रेशर, एक बर्डन आपके मन में है, पता नहीं हो जाएगा नहीं हो जाएगा, ठीक ठाक सब हो जाएगा नहीं हो जाएगा। और देखिए ये जो एक दो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, मैं कह रही हूँ, सबके लिए डिफरेंट इमोशंस हो सकते हैं, डिफरेंट थॉट्स हो सकते हैं, जो कहीं अगेन एक बर्डन, एक प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं। और देखिए टेन ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहीं बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर लेने की बात करता है, कहीं जितना काम आप कर सकते हैं उससे भी ज़्यादा काम करने की बात करता है। तो लिटरली कुछ लोगों के लिए ये भी रीज़न इस प्रेशर, इस बर्डन का हो सकता है। और साथ ही साथ हो सकता है अगेन एक नई बिगनिंग आप पर्सनल लाइफ से रिलेटेड किसी एरिया में करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और ये सब चीज़ें कंबाइन हो रही हैं जो एक प्रेशर क्रिएट कर रही हैं। तो जो भी हो Sagittarius, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप थोड़ा सा ऑफलोड करें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, अपने प्रेशर को, और जितना काम आप कर सकते हैं उतना ही करें। इनफैक्ट देखिए जब भी, भी टेन ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड आता है, हम यही कहते हैं कि आप अपना तो काम कर रहे हैं, आपने लोगों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या फिर लोगों का भी काम अपने ऊपर लिया हुआ है। और अगर Sagittarius ऐसा आप भी पाएँ तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए क्या होता है ना, उस टाइम तो हम नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं, लेकिन जब हम बहुत टाइम तक ऐसी एनर्जीज़ में रहते हैं जहाँ पे अगेन हम ओवर काम करते हैं, ओवर अपने आप को एग्जर्ट करते हैं, तो फिर फ्यूचर में हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं और, और भी बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। और देखिए जब चीज़ें छोटी होती हैं उनको हम वहीं पे ही चेक करके करेक्ट करते हैं, तो कहीं बड़ी चीज़ें हमारी लाइफ में, या मैं कहूँगी कि बड़े मसले हमारी लाइफ में नहीं होते हैं। तो फिर से इस चीज़ की चेकिंग आप ज़रूर करें और इस चीज़ को करेक्ट भी आप ज़रूर करें। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है टिकटॉक। और देखिए Sagittarius, एक चीज़ जो जाके वापस नहीं आती है वो है समय, और इस समय की ही हम वैल्यू नहीं करते हैं, हम अननेसेसरी चीज़ों पे इसको वेस्ट करते हैं। और देखिए अगर मैं आपके कार्ड्स देखूं तो इस वीक हो सकता है कि कंपैरिजन आप कर रहे हैं जो कि अनहेल्दी है, और इसी में ही आप अपने टाइम को वेस्ट कर रहे हैं। अननेसेसरी चीज़ों का प्रेशर, अननेसेसरी चीज़ों का स्ट्रेस आप अपने ऊपर ले रहे हैं। तो देखिए फिर से ये कार्ड आपको कह रहा है कि आपने इस समय को अच्छी चीज़ों में, कंस्ट्रक्टिव चीज़ों में ही यूटिलाइज़ करना है। जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही या फिर जिन चीज़ों की वजह से एक प्रेशर, एक टेंशन आपको हो रही है, उनको आपने let go करना है, अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करना है और उसी डायरेक्शन में अगेन आपने एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं। नटशेल में आपने टाइम को बहुत ही कंस्ट्रक्टिवली यूज़ करना है, इस समय की आपने बहुत वैल्यू करनी है।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए लियो राशि का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।